कॉंग्रेस के परत्यासी अनुपमा सिंग हमारे साथ है, इस समय वो पूरे बजार में हर जगा रोट सो करती चल रही है और अपने पक्च में भोट मांग रही है, अब कुछी दिन बाकी है जब जनता अपना मत कैद कर देगी, क्या माहौल देख पा रही हैं? माहौल आप भी शायद आज आप बहुत दिन बाद यहां आए हैं, तो आपको पता नहीं होगा यहां लोकल द्यूस चैनल से जरूर पूछेगा, क्योंकि माहौल देवन से बहुत अच्छा था और दिन पर दिन और बढ़ता जा रहा है, लोग जुडते जा रहे हैं, हर वर के लोग जुड़ रहे हैं चाहें, वो युवा हो चाहें, बुज़ूर को चाहें, महील आए हो, क्यों लोग कॉंग्रेस को वोट करें और भाजपा को वोट ना करें? मैंने अभी इंटरव्यू में बोला है, आपको भी बोल देती हूँ, कि मैं आज धनबाद की लोग सभा से ये एक सवाल पूस्ती हो, वो सिर्फ दस चीजे बचता ये, जो दस साल में बीजेपी ने आपके लिए किया है, तो मैं उसी समय समझ जाओंगी, कि बीजेपी जीत जाएगी और मैं हार जाओंगी, लेकिन मोदी जी तो हर जगा कह रहे है, सत्तर साल, सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, हमारे दस साल में बहुत ज्यादा विकास हुआ है, हमने लोगों को सवचाले दिया, घर दिया, सडके दिये, एट लाइन, फोर लैन, बिल्कुल, बिल्क साल से, छत हमारी पूरी जनता उसी छत के नीचे है, पर शौचाले कहीं नहीं दिखा, तो मैं उनसे यहीं पूची, कि आप देख रहे हैं, कि 40 साल से हमारी इंद्रा जी आज है भी नहीं, पर उनका छत अभी भी बरकरार है, पर मोदी जी तो अभी भी वही वादे फिर से क कर रहे हैं, पर वो शौचाले तो गायब हो गया, एक आखरी सवल, बजार बोला जाता है कि भाजपा रहता है, माइंडेड लोग यहां पर, आप घुम रही है, बजार खास कर, तो क्या कुछ अंतर समझ में आ रहा हैं, पूरी धनबाद लोग सभा में अंतर है, और परिव परिवर्तन होगा इस बार का अनुपमा जी कह रहे हैं, कि धनबाद की लोगों ने मन बना लिया है, परिवर्तन करने का, और इस बार सो फीचिदी परिवर्तन होगा, कह रहे हैं, दस काम सिर्फ दिखा दे भाजपा, कि वो दस सालों में धनबाद के लिए किया हो, तो बोर आम काम छोड़ देंगे 936 006191 10 10 10 10 10 10